नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में Aaj wicket lockdown. झारखंड में विकेट लॉकडाउन जारी है। हेमंत सरकार ने अनलॉक छः में भी साप्ताहिक लॉकडाउन में छूट नहीं दी है। हालांकि इस दौरान कुछ दुकानों को खोलने की अनुमति दी गई है। बता दें, आपदा प्रबंधन विभाग की बैठक में शुक्रवार को सरकार ने यह फैसला लिया है। इस दौरान सभी दुकानें शनिवार रात आठ बजे से सोमवार सुबह छः बजे तक बंद रहेंगी। हालांकि विकेट लॉकडाउन में जरूरी चीज़ों की दुकानों को खोलने की अनुमति है। इनमें दवा दुकानें, क्लिनिक आदि खुले रहेंगे। बता दें, साप्ताहिक लॉकडाउन में बार, रेस्टोरेंट, फल सब्जी की दुकानें, राशन की दुकानें, मिठाई, पोल्ट्री फार्म, दूध की दुकानें और खाने पीने की चीज़ों की दुकानों को रविवार को भी खुले रखने की अनुमति दी गई है। झारखंड में भारी बारिश से टूटा पुल। झारखंड में मूसलाधार बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। एक तरफ जहां भारी बारिश से नदियों का जलस्तर बढ़ गया है और डैम के फाटक खोले गए हैं, वहीं रांची के तमाड़ में बामलाडी पुल टूट गया है। बता दें, पिछले दो दिनों से हो रही लगातार बारिश के कारण रांची का गेतलसूद डैम लबालब भर गया है। शनिवार रात दो बजे करीब गेतलसूद डैम के पांच रेडियल गेट को खोल दिया गया है। कोचिंग सेंटर सोमवार से खुलेंगे, स्कूलों को पत्र का इंतजार। झारखंड सरकार ने राज्य में नौवीं से बारहवीं तक और कोचिंग संस्थानों को ऑफलाइन कक्षाओं को शुरू करने का आदेश दे दिया है। ऑफलाइन कक्षाओं के लिए जहां सरकारी स्कूल शिक्षा विभाग के पत्र का इंतजार कर रहे हैं, वहीं कोचिंग सेंटरों में पढ़ाई सोमवार से शुरू हो जाएगी। निजी स्कूलों में भी ऑफलाइन कक्षाएं अगस्त के पहले सप्ताह के बाद से ही शुरू होने की संभावना है। हालांकि सरकार की गाइडलाइन मिलने के बाद अब अभिभावकों की सहमति ली जाएगी। इसके बाद स्कूल ऑफलाइन कक्षाओं के संचालन की तैयारी करेंगे। झारखंड में चार से चौदह अगस्त तक चलेगा प्रसव पूर्व जांच अभियान। राज्य के सभी जिलों में चार से चौदह अगस्त तक प्रसव पूर्व जांच का विशेष अभियान चलाया जाएगा। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने इस बाबत राज्य के सभी सिविल सर्जनों को निर्देश जारी किया है। इसमें अपर मुख्य सचिव ने कहा है कि राज्य की सभी गर्भवती महिलाओं को प्रसव पूर्व जांच की महत्वपूर्ण सेवा मिले, जिससे मां और बच्चे स्वस्थ हो एवं परिवार खुशहाल रहे। इस उद्देश्य से विशेष प्रसव पूर्व जांच अभियान राज्य के सभी जिलों में चलाया जाना है। बता दें, अपर मुख्य सचिव ने कहा है कि आंकड़ों के मुताबिक वित्तीय वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस में अप्रैल से जून तक राज्य के प्रसव पूर्व जांच दर उनासी प्रतिशत है, जबकि प्रथम तिमाही में प्रसव पूर्व जांच की दर पचपन प्रतिशत है। स्कूल ऑफ एक्सीलेंस से गुणवत्तापूर्ण शिक्षा हासिल कर सकेंगे पंद्रह लाख छात्र। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि हर बच्चा गुणवत्तापूर्ण शिक्षा का हकदार है और सरकार राज्य की संपूर्ण शिक्षा प्रणाली को बदलने के लिए प्रतिबद्ध है। हमारा लक्ष्य हर बच्चे के लिए गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करना है। राज्य भर के लगभग पाँच हजार स्कूल को उत्कृष्ट स्कूल में बदला जाएगा। इसका प्रारंभिक उद्देश्य दो हज़ार बाईस तेईस शैक्षणिक सत्र की शुरुआत तक अस्सी जिला स्तर के उत्कृष्ट स्कूल के लगभग दो लाख छात्रों को लाभ पहुंचाना है।
पहले चरण में राज्य के सभी जिलों के प्रस्तावित 80 स्कूलों को स्कूल ऑफ एक्सीलेंस में तब्दील किया जा रहा है। मैट्रिक और इंटरमीडिएट की होगी पूरक परीक्षा, असंतुष्ट छात्र दे सकते हैं दोबारा परीक्षा। राज्य के मैट्रिक और इंटरमीडिएट में असफल रहे छात्र छात्राओं के लिए पूरक परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। मैट्रिक और इंटरमीडिएट का रिजल्ट जारी करने के बाद ही झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। जो छात्र छात्राएँ मैट्रिक और इंटरमीडिएट में पास नहीं कर सके हैं, वे पूरक परीक्षा दे सकेंगे। बता दें, छात्र छात्रा एक या दो विषय ही नहीं, अगर पाँचों विषय में असफल हैं तो भी परीक्षा दे सकेंगे। वहीं जो छात्र छात्रा अपना रिजल्ट से असंतुष्ट हैं, वे बेहतर परिणाम की इच्छा रखते हैं तो वे भी परीक्षा में शामिल हो सकेंगे। इसके लिए उन्हें शपथ पत्र के साथ अंक पत्र जैक को सौंपना होगा। मेरिट लिस्ट रद्द करने के आदेश के खिलाफ जेपीएससी डबल बेंच गया। छठी जेपीएससी की मेरिट लिस्ट रद्द करने के झारखंड हाईकोर्ट के एकल पीठ के आदेश को झारखंड लोक सेवा आयोग ने चुनौती दी है। आयोग ने शनिवार को खंडपीठ में अपील याचिका दायर कर दी है। अपील याचिका में आयोग ने एकल पीठ के आदेश को रद्द करने का आग्रह किया है। बता दें, जेपीएससी की ओर से कहा गया है कि आयोग ने मेरिट लिस्ट तैयार करने में कोई गड़बड़ी नहीं की है। सरकार के नियमों और निर्देशों का पालन करते हुए मेरिट लिस्ट जारी की गई है। खूंटी जिला के गायब रहने वाले शिक्षकों का निकाला जाएगा मोबाइल लोकेशन। कोविड काल के दौरान जब स्कूल बंद है, इसका फायदा उठाते हुए कई शिक्षक ऐसे हैं जो मुख्यालय छोड़कर महीनों अन्यत्र रह रहे हैं। यह मामला जब डीसी शशि रंजन के ज्ञापन में आया तब उन्होंने इसे गंभीरता से लिया है। खूंटी डीसी ने कहा है कि इसकी जांच होगी। उन्होंने अपर समाहर्ता अरविंद कुमार को निर्देश दिया है कि वे ऐसे शिक्षकों का मोबाइल लोकेशन निकलवाएं और गायब रहने वाले शिक्षकों का वेतन काटा जाए। मुख्यमंत्री 3 अगस्त को 12 खिलाड़ियों को सौंपेंगे नियुक्ति पत्र। मुख्यमंत्री Hemant Soren के निर्देश के बाद सीधी नियुक्ति के तहत उनचालीस में से शेष 12 खिलाड़ियों को नियुक्ति पत्र सौंपा जाएगा। मुख्यमंत्री 3 अगस्त को नियुक्ति पत्र खिलाड़ियों को देंगे। इससे पूर्व मुख्यमंत्री 27 खिलाड़ियों को नियुक्ति पत्र सौंप चुके हैं। बता दें, देश और राज्य का मान बढ़ाने वाले खिलाड़ियों को भी मुख्यमंत्री प्रोत्साहन राशि प्रदान करेंगे। तीरंदाजी में विश्व चैंपियन और ओलंपिक के लिए चयनित हुई दीपिका कुमारी को 50 लाख, कोमोलिका बारी और अंकिता भगत को 20-20 लाख एवं तीरंदाजी की प्रशिक्षण पूर्णिमा महतो को 12 लाख, टोक्यो ओलंपिक में देश का प्रतिनिधित्व कर रही हॉकी खिलाड़ी सलीमा टेटे एवं निकी प्रधान को 5-5 लाख। झारखंड में 36 नए केस मिले हैं, जो रांची से 8, पूर्वी सिंहभूम से 5, हजारीबाग से 1, बोकारो से 7, धनबाद से 2, रामगढ़ से 1, पश्चिमी सिंहभूम से 2, कोडरमा से 1, गुमला से 1, गिरिडीह से 1, खूंटी से 1 मिले हैं। झारखंड में 44 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या दो सौ बावन है। भारत में इकतालीस हज़ार सात सौ छियासी नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चार लाख चार हज़ार आठ सौ चार है।
छात्रों ने बारहवीं में गलत अंक मिलने पर किया हंगामा। शुक्रवार को जैक बोर्ड द्वारा जारी बारहवीं के परीक्षा परिणाम में गड़बड़ी हुई है। इस गड़बड़ी के कारण ज़्यादातर छात्र फेल हो गए हैं। इससे आक्रोशित छात्रों ने आरोप लगाया कि ग्यारहवीं की परीक्षा पचास अंकों की ली गई थी, उसी अंक को आधार मानकर सत्तर अंकों की परीक्षा के अंक कैसे तय किए जा सकते हैं। छात्रों ने इस मामले को लेकर वर्कर्स कॉलेज में जमकर हंगामा किया। छात्रों का नेतृत्व आजसू छात्र संघ के नेता कर रहे थे। इससे पहले इस मामले को लेकर जमशेदपुर कोऑपरेटिव कॉलेज के छात्रों ने भी हंगामा किया था। झारखंड शिक्षा मंत्री। झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो का हौसला अभी भी बुलंद है। बता दें, कोरोना संक्रमण की चपेट में आने के बाद फिलहाल वह स्वस्थ हैं और शिक्षा संबंधित महत्वपूर्ण कार्यक्रमों में भी शामिल हो रहे हैं। इसी कड़ी में झारखंड एकेडमिक काउंसिल की ओर से इंटरमीडिएट रिजल्ट प्रकाशन के दौरान वह शुक्रवार को जैक कार्यालय पहुंचे। इस दौरान उन्होंने कहा कि अगर जिंदा रहा तो अगले साल इंटरमीडिएट का परीक्षा भी दूंगा और पास भी करूंगा। बता दें, झारखंड के शिक्षा मंत्री जगन्नाथ महतो दसवीं पास हैं और उनके क्वालिफिकेशन को लेकर सोशल मीडिया के साथ साथ राजनीतिक जगत में भी हमेशा ही सवाल उठाया जा रहा है। झारखंड के धनबाद के दिवंगत डीजे उत्तम आनंद के परिजनों ने सीएम Hemant Soren से मुलाकात की और राज्य सरकार की जांच पर भरोसा जताते हुए सीएम से दिवंगत जज की पत्नी को अनुकंपा पर नौकरी देने के लिए पहल करने का आग्रह किया। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren से झारखंड मंत्रालय में दिवंगत न्यायाधीश उत्तम आनंद के परिजनों ने शुक्रवार को मुलाकात की। इस दौरान परिजनों ने मुख्यमंत्री से दिवंगत न्यायाधीश उत्तम आनंद की मौत के मामले को लेकर राज्य सरकार द्वारा उच्च स्तरीय जांच एवं एसआईटी गठन किए जाने को लेकर संतोष व्यक्त किया। अगस्त में दस महीने तक बंद रहेंगे बैंक। अगस्त माह में बैंकों में दस दिनों तक छुट्टी रहेगी। इससे बैंक संबंधित काम वाले अपना काम समय पर निपटा ले तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। बता दें, बैंक अपने ग्राहकों को तमाम तरह के एहतियात के साथ इंटरनेट बैंकिंग के इस्तेमाल के लिए प्रोत्साहित कर रहे हैं। बता दें, छुट्टियों के तहत एक अगस्त, आठ अगस्त, चौदह अगस्त, पंद्रह अगस्त, उन्नीस अगस्त, बाईस अगस्त, अट्ठाईस अगस्त, उनतीस अगस्त और तीस अगस्त को छुट्टी रहेंगे। सीबीएसई बोर्ड दसवीं के नतीजे जल्द होने जा रहे हैं जारी। सीबीएसई विद्यार्थियों का इंतजार जल्द खत्म होने वाला है। बता दें, बारहवीं के परिणाम घोषित करने के बाद सीबीएसई की ओर से दसवीं के नतीजे घोषित करने की तैयारी शुरू कर दी गई है। सीबीएसई के रांची समन्वयक डॉक्टर राम सिंह ने बताया कि दसवीं के बच्चों का इंतजार भी आने वाले एक हफ्ते के अंदर खत्म हो जाएगा। उम्मीद की जा रही है कि सात अगस्त से पहले ही परिणाम जारी कर दिए जाएंगे। धनबाद के जज की मौत की होगी सीबीआई जांच। झारखंड सरकार ने धनबाद के एडीजे उत्तम आनंद की मौत की जांच सीबीआई से कराने का फैसला लिया है। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने इस संबंध में सीबीआई जांच की अनुशंसा कर दी है। मिली जानकारी के मुताबिक शनिवार को राज्य पुलिस मुख्यालय ने राज्य सरकार को पूरे मामले की जांच सीबीआई से कराने का प्रस्ताव दिया था। इस पर शनिवार की देर शाम सहमति बन गई है। 28 जुलाई की सुबह धनबाद में मॉर्निंग वॉक के दौरान एक ऑटो द्वारा टक्कर मारने के कारण जज उत्तम आनंद की मौत हो गई थी।
लाइट हाउस में फ्लैट की बुकिंग 16 अगस्त तक। आवेदन कम आने के कारण धुरवा में बनने वाले लाइट हाउस के फ्लैट की बुकिंग के लिए अब और समय दिया गया है। पहले लाइट हाउस में बनने वाले फ्लैट लेने के लिए इकतीस जुलाई तक आवेदन जमा करने की तिथि निर्धारित की गई थी, लेकिन महज 500 के करीब आवेदन आने के कारण अब इसे बढ़ाकर 16 अगस्त तक कर दिया गया है। बता दें, फ्लैट खरीदने के लिए रांची नगर निगम की वेबसाइट www.ranchimunicipal.com से आवेदन निःशुल्क डाउनलोड कर इसे भरकर अपलोड करना होगा। अधिवक्ता मासिक शुल्क इकतीस तक जमा कर सकेंगे। रांची जिला बार एसोसिएशन के अधिवक्ता अगर मतदाता सूची में नाम दर्ज कराना चाहते हैं तो 31 अगस्त तक मासिक शुल्क अवश्य जमा कर दे। अधिवक्ता मासिक शुल्क जमा करने की तारीख बढ़ाकर 31 अगस्त तक कर दी गई है। नए बार भवन के चौथे तले पर मासिक शुल्क जमा लिया जा रहा है। बता दें, मासिक शुल्क जमा करने के बाद ही अधिवक्ता आने वाले चुनाव में वोट कर सकेंगे। झारखंड में दुमका जिले के बाल सुधार गृह में विभिन्न मामलों में बंद चार किशोर वर्ष 2020-21 की मैट्रिक परीक्षा में तीन किशोर प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण हुए। वहीं उनमें से एक किशोर ने डिस्टिंक्शन से उत्तीर्णता हासिल की है। मिली जानकारी के मुताबिक सभी किशोर विधि विवादित मामले में दुमका संप्रेक्षण गृह में किशोर न्याय बोर्ड दुमका, देवघर व साहेबगंज से आवासित कराए गए हैं। देवघर जिले के साठ थाना क्षेत्र के नया खरना गांव, मार्गोमुंडा थाना क्षेत्र के कानो गांव, कुंडा थाना क्षेत्र के चांदडीह गांव एवं पथड़ा ओपी के घाघरा गांव में छापेमारी कर कुल ग्यारह साइबर अपराधी को गिरफ्तार किया गया है। साइबर थाना में शनिवार को आयोजित प्रेस वार्ता में मुख्यालय डीएसपी मंगल सिंह जामुदा ने बताया कि एसपी धनंजय कुमार सिंह को गुप्त सूचना मिली कि विभिन्न थानों क्षेत्र में इलेक्ट्रॉनिक्स ऐप्स पर रिवॉर्ड देने व कैश बैक का ऑफर देकर लोग ठगे जा रहे हैं। धन्यवाद।